अब सभी का स्वागत है आज आप लोगों के लिए टेंथ केमेस्टी में जो दुसरा चेप्टर है आमल भास्म तथा लवन उसमें एक भास्म आता है उस भास्म का जो नाम है सोडियम कार्बोनेट क्या है सोडियम कार्बोनेट इसी का दूसरा नाम है क्या दोवन सोडा क्या होता है और इसका कुछ उपयोग है तो उपयोग के यह कोशन आप लोगों के 10 वोड में आता है तो जब भी पांच मार्व में आता है और पूछेगा आप लोगों को इसका गून भी पूछेगा और उपयोग भी पूछेगा और इसका बनाने का विधी भी पूछेगा तो चलिए आज देखते हैं देखिए सबसे पहले जो अप लोगों को यहां पे दिखरा नहीं है क्या दोबन तो आप लोग अगर देखें होंगी है तो कहीं भी अगर गंदगी ज्यादा हो यदि कपला ज्यादा गंदा हो तो फोर्यों किया जाता है तो अम वीडियो का स्टाट करतें तो ध्यान से अंतक जरू देखिए गाज देखिए सबसे पहला कोशन आप लोगों को एक्जाम में कुछी स्टाइब से आएगा और यह पांच मार्ष का कोश्चन कुछी तरह से आएगा कि सोडियम कार्बोनेट या इसी का नाम जो है धोवन सोडा आइसका जो रसानिक अनुसुतर होता है एने टू-3 जलके जो अनू बनाने का बिधी गून तथा उपयोग को लिखे अगर इतना गया एक जाम में तो यह पांक्ष माक्ष में आएगा ठीक ना तब इसको धियान से देखिए इसको बनाएंगे कैसी तब बनाने का बिधी देखिए सबसे पहले आप लोग पोस्टन में लिखिए गा एंसर जब होगा बनाने का बिधी देग यandır सोडियम बाय कार्बोनेट को घर्म करने पे सोडियम करडूर बनाया जाता है ऑगले वीडियो में बता चुक्य आप नहीं देखिए तो जरू देखिएगा सोडियम बायकंड कचिए यहां पर देखिए सोडियम बाइ करेंगे गर्म करने पर क्या करेंगे गर्म करने के लिए तो क्या बनेगा सोडियम करबूनेट को गर्म करेंगे तो उसका बनाने का बीधी है में इसका नोट में एहाँ लिख्येगा के रावा कला करन्ट से धोबन सोडा प्राप्त होता सोडिय Two ऐनना यह o तो धोबन सोडा में जो जलका अनू पाए जाता है कितना अनू पाए जाता है दस अनू पाए जाता है अगर एक लिखा हुआ राता तो एक अनू होता जलका लेकिन यहां पर टेन लिखा हुआ तो जलका दस अनू पाए जाता है धोबन सोडा में यह हुआ इसका बनाने का भी होता है तो घालियन होता है और देखे इसका जल ये विलियन कैसा होता है यह क्योंकि एक चार है यह तो भास्म है लेकिन यह घूल गुल गया चार अब देखिए जब धोवन सोडा को गर्म किया जाता आए तो जल के 10 सनु जल का 10 सनु बाहर हो जाता है जो जल का 10 सनु बाहर हो जाएगा जिससे निरजलिये सोडियम कारबोनेट का जाता है जो जल का दसनू था वह बाहर हो गया इसलिए अब देखिए इसके आगे अगला इसका अगला गुलता है सोडियम कार्बोनेट अमलों को उदासीन बना देता है अमलों को क्या बना देता है और अभी किरिया के फल सुरूप योटू गर्ष देता है सुभाविक बात है यह सोडियम कार्बोनेट है अब जैसी इसको आमले के साथ अभी किरिया कराएं एक्जांपल के तौर पर है है हैड्रोकलोरिक अमल तो जैसी यहां पर क्या बन गया और जल बना और कौन सा गैस निकला बताई यह तो शियो टू गैस निकला तो आप लोगों के एक्जाम में यह अब लिग डिजेगा आप लोगह अई नहीं आदि आप लोग इसका पीडियाफ लेना चाहते तो इहां पर देखें मेरा मोवाइल नमर दिखना होगा यहां पर क्या मोवाइल नमर आशाट-825340 यह मोवाइल नमर है यह आप लोग मेक्सेज कर देजी आप लोगों बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा बरना ये टेलीग्राम चैनल है मेरा इस पर जौन हो जाएए अब इसका देखते हैं उप्योग क्या है कारबन डाफ सोडियम कारबोनेट का हम देखते हैं उप्योग तो ध्यान से देखिए जल कि अस्थाई अस्थाई का ठोरता को दूर करन होता है तो सोडियम कारबोनेट का सोडियम कारबोनेट अर्था धोवन सोडा का परियोग किया और देखिए कपड़ा घरों इतयादी को धोने में धोने में धोने में धोने में सोडा का उप्योग कर सकते हैं ठीक ना अब देखिया अब इसका उप्योग नमर तीन देखिए जाता है अब देखिए परियोग साला में अभी कर्म की रूप में किया जाता है करने में करने में करते हैं अभी कर्मा क्या होता है यहां पर कोई परदार्थ है यहां पर इसका परियोग और इसका गुन बता दिये कोशन जभी पुछा जाएगा तो पांच मास में कोशन पुछा जाएगा और आप लोग का कल से डेली टेन एम में अर्थात दस बजे सुबह आप लोगों को मेत का कलास कंटिनी चालू रहेगा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन